भारत के वीर रक्षक एक जलक बारत के सबसे खतरनाक फोर्स के बारे में ये फोर्स नकेवल अपनी ताकत और साहस के लिए जानी जाती है बलकि इनकी रणनीती और तक्नीकी कोशल भी अद्वितिय है ये हैं हमारे देश के वो जाबाज सिपाही जिनके नाम से ही दुश्मन कापता है इनकी वीरता और बलिदान की कहानिया सुनकर हर भारतिय का सीना गर्व से चोड़ा हो जाता है इनके होसले बुलंध हैं और ये हमेशा देश की रक्षा के लिए तयार रहते हैं जाहे कितनी भी कठिन परिस्थिती हो ये सिपाही कभी पीछे नहीं हटते ये फोर्स अपनी बहादुरी और साहस के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है इन्हें कई राष्ट्रिय और अंतर राष्ट्रिय पुरसकारों से सम्मानित किया गया है इनके पास अत्याधुनिक हथियार और टेकनॉलोजी तो है ही साथ ही इनके पास है अदम्य साहस और देश भक्ती की भावना ये सिपाही हर समय नई तकनीकों को अपनाने के लिए तत पर रहते हैं ये वीर सिपाही हर चुनौती का डटकर सामना करते हैं और दुश्मन को मुह तोड जवाब देते हैं इनकी रणनीती और युद्ध कौशल का कोई मुकाबला नहीं चाहे जंगल हो पहाड हो या फिर समुद्र ये हर जगह अपनी वीरता का परचम लहराते हैं इनकी बहादुरी की कहानियां हर भारतिये के दिल में बसी है इनके लिए देश से बढ़कर कुछ नहीं होता और ये अपने देश की रक्षा के लिए कुछ भी कर सकते हैं इनका समर्पन और देश भक्ती का जज़बा हर किसी के लिए प्रेरणा दायक है तो आएए आज हम मिलते हैं इन जामबाज सिपाहियों से और जानते हैं इनकी वीर्ता और बलिदान की कहानिया इनकी कहानिया हमें न केवल प्रेरित करती हैं बलकि हमें यह भी सिखाती हैं कि देश भक्ती और साहस का असली मतलब क्या होता है अगनिपत से शौर्यपत तक कठोर प्रशिक्षन यह एक ऐसा सफर है जो हर सैनिक को एक साधारण व्यक्ती से एक अद्वितिय योध्धा में बदल देता है दोस्तों क्या आप जानते हैं कि यह वीर सिपाही इतने ताकतवर और निडर कैसे बनते हैं यह सब उनके कठोर और अनुशासित प्रशिक्षन का परिणाम है आम ट्रेनिंग नहीं होती बलकि एक ऐसी अगनिपरीक्षा होती है जहां से निकल कर ये फौलादी बन जाते हैं हर दिन एक नई चुनौती होती है जो इन्हें और भी मजबूत बनाती है सुबह की पहली किरण से लेकर रात के अंधेरे तक ये कठिन से कठिन परिस्थितियों में खुद को ढालते हैं चाहे धूप हो या बारिश ये कभी हार नहीं मानते दोड़ना, कूदना, तैरना, हत्यार चलाना ये सब तो बस शुरुआत है इनकी ट्रेनिंग में हर प्रकार की शारीरिक गतिविधी शामिल होती है जो इन्हें हर परिस्थिती के लिए तयार करती है इनकी ट्रेनिंग में शारीरिक क्षमता के साथ-साथ मानसिक मजबूती पर भी जोर दिया जाता है मानसिक मजबूती के बिना शारिरिक ताकत अधूरी है इन्हें सिखाया जाता है कि कैसे मुश्किल से मुश्किल परिस्थिती में भी खुद को शांत रखें और सही फैसला लें यह निर्णय लेने की क्षमता ही इन्हें एक सच्चा योध्धा बनाती है कई दिनों तक भूखे प्यासे रहना, नींद सिवंचित रहना, यह सब इनके प्रशिक्षन का हिस्सा है यह सब इन्हें सिखाता है कि कैसे कठिनाईयों का सामना करना है यह इसलिए किया जाता है ताकि यह किसी भी परिस्थिती का सामना कर सके चाहे कितनी भी कठिनाई हो ये हमेशा तयार रहते हैं हर चुनौती का सामना करने के लिए ओन्परेशन और मिशन दुश्मन के घर में घुसकर वार इन वीर सिपाहियों ने कई ऐसे ओन्परेशन और मिशन को अंजाम दिया है जिनके बारे में जानकर आपके रोंग्टे खड़े हो जाएंगे दुश्मन के इलाके में घुसकर वार करना आतंक वादियों का सफाया करना ये सब इनके लिए आम बात है चाहे वो कारगिल युद्ध हो सर्जिकल स्ट्राइक हो या फिर कोई और ऑप्रेशन इन वीरों ने हमेशा अपनी बहादुरी का लोहा मनवाया है ये दुश्मन पर बिजली की तरह तूट पड़ते हैं और उसे हरा देते हैं इनके जजबे को सलाम है जो हर चुनौती का डटकर सामना करते हैं और देश की रक्षा के लिए अपना सब कुछ नियोचावर कर देते हैं सेक्शन चार वीरता की दास्ताने जब मौत से हुआ सामना यह कहानियां हमें उन वीर सिपाहियों की याद दिलाती हैं जिन्होंने अपने प्राणों की आहुती दे कर देश की रक्षा की ऐसे कई किस्से हैं जब इन वीरों ने अपनी जान की परवाह किये बिना दुश्मनों से लोहा लिया उनकी बहादुरी और साहस की कहानियां आज भी हमारे दिलों में जीवित हैं ऐसी ही एक कहानी है विक्रम बत्रा की जिन्होंने कारगिल युद्ध के दौरान अदम्य साहस का परिचै दिया था विक्रम बत्रा का नाम आज भी हर भारतिये के दिल में गर्व से भरा हुआ है बर्व से ढके पहाडों पर गोलियों की बोच्छार के बीच विक्रम बत्रा ने अपने साथियों के साथ मिलकर दुश्मनों के चक्के छुड़ा दिये थे उनकी रणनीती और नेत्रित्व ने युद्ध का रुख बदल दिया था उनकी वीरता और बलिदान के लिए उन्हें मरणों परांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया हर कहानी हमें यह सिखाती है कि सच्चा वीर वही है जो अपने देश के लिए अपने प्राणों की आहुती देने से भी पीछे नहीं हटता ये कहानियां हमें प्रेरित करती हैं और याद दिलाती हैं कि हमारी रक्षा के लिए ये वीर अपना आज कुर्बान कर रहे हैं उनकी कुर्बानियों को कभी भुलाया नहीं जा सकता और हमें हमेशा उनके प्रती कृतज रहना चाहिए सेक्शन 5 सामरिक महत्व, देश की ढाल, दुश्मन का खौफ दोस्तों, ये वीर सिपाही सिर्फ जंग के मैदान में ही नहीं बलकि सामरिक रूप से भी बेहद महत्वपूर्ण है ये देश की सीमाओं की रक्षा करते हैं और दुश्मनों पर नजर रखते हैं इनकी मौजूदगी से ही दुश्मन के मन में डर बना रहता है और वो कोई भी गलत कदम उठाने से पहले सौ बार सोचता है ये देश की सुरक्षा के लिए एक दीवार की तरह खड़े है